हेलो, नमस्कार, welcome, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Sabse Kadak Podcast, आपके साथ हूं मैं लवीना राज। और आज इस Sabse Kadak Podcast में मेरे साथ उस परिवार के मालिक हैं जिनके बारे में आपने कभी ना कभी किसी ना किसी से बात ज़रूर की होगी। औरतें उनके बारे में जब अपने पति से बात करती हैं तो कहती हैं कि देखो इनको, तुमसे एक नहीं संभल रही और वो दो दो कितने अच्छे से संभाल रहे हैं। और हर मर्द हिंदुस्तान का उनसे पूछना चाहता है कि भाई हमसे एक नहीं संभल रही, तुम इतने बढ़िया से दो दो कैसे संभाल रहे हो। और उस मालिक का नाम armaan malik है। बहुत स्वागत है armaan जी और कृतिका आपका इस पॉडकास्ट में। और मैं बता दूं, इस पॉडकास्ट के पहले एपिसोड में अपना वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much.
Thank you so much. और मुझे लगता है कि मुझे शुक्रिया आपका करना चाहिए। <laughs> और बात रही हिंदुस्तान के मर्दों की, तो भाई मैं यही बोलूँगा सबसे, अ, कुछ चीज़ें किस्मत और कुदरत कराती है।
अच्छा armaan जी, मैं आपके साथ शुरू कर रही हूँ।
जी।
अब मुझे बताइए कि क्योंकि टिकटॉक से आपका किसी ना किसी रूप में सफ़र शुरू होता है और फिर आप व्लॉगिंग करते हैं, फिर आप एक्टिंग करते हैं, फिर आप सिंगर बन जाते हैं, तो अभी आगे क्या सोचा है, व्हाट्स हैपनिंग नाउ?
जी। देखो क्या है ना कि जो एक्टर होता है या फिर एक ब्लॉगर होता है, उसको ना करना चाहिए चीज़ें, ये नहीं कि हम एक ही प्लेटफॉर्म में घुसे रहें। तो चीज़ें अच्छी करते रहो और अच्छा ही होता रहता है।
Kritika, आप बताइए, क्योंकि आपके व्लॉग्स और कि आप और ख़ास तौर पर पायल कितना पॉपुलर हैं ये तो हमने देखा। और मैं अगर ये कहूँ armaan कि आपसे ज़्यादा पॉपुलर कृतिका और पायल अब हो चुके हैं तो ये गलत नहीं होगा?
नहीं, बिल्कुल सही होगा ये।
तो फिर <laughs> तो फिर पायल क्यों नहीं आई?
एक्चुअली अभी क्या था कि मेरा साथ ये था कि मैंने जब ज़ैद बीमार हुआ था तो एक मन्नत मांगी हुई थी, जिसको मैं मानती हूँ अजमेर शरीफ को, कि मैं वहाँ जाके मत्था टेकूंगी। तो मैंने ये सोचा कि ज़ैद को लेके जाऊँ, फिर पायल के साथ सब बच्चों के साथ ट्रैवल करना, प्लस पायल की तबीयत भी ठीक नहीं थी, तो मैंने सोचा कोई बात नहीं, मैं जाती हूँ ज़ैद के साथ मत्था टेकने के लिए, पायल और बच्चे घर पे आए।
अच्छा armaan, अब क्योंकि थोड़ी सी तो कहानी बनती है, मतलब थोड़ा सा जो लोग अभी अभी हमारे साथ जुड़े हैं और आपको जानते तो हैं, लेकिन ये संदीप से armaan malik की जो कहानी रही, और इसके साथ एक सवाल मैं और भी इसीलिए जोड़ना चाहूँगी कि लोग ये कहते तो हैं कि संदीप से यार आप armaan malik तो बन गए, लेकिन ये जो हिंदू से मुसलमान या ये जो धर्म की इधर से उधर की कहानी है कितनी सही है, और संदीप कौन थे और armaan malik कौन है, मैं चाहूँगी अपनी जुबान से आप सबको बता दें।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। जी। देखो क्या था ना, संदीप आज से तेरह साल पहले दिल्ली आया था और दिल्ली की चकाचौंध में मुझे लग रहा था कि संदीप नाम ना बहुत ही हल्का था, जैसे यहाँ के बहुत लोग चार्मिंग है ना, तो जब हम दोस्तों के साथ खड़े होते थे तो किसी का नाम राहुल है, प्रिंस है, बड़े बड़े हैवी हैवी नाम रखे हुए थे। तो मैंने सोचा चलो यार अपना नाम ना armaan रख लेते हैं, तो थोड़ा सा बोलने में भी मज़ा आएगा और सुनने में भी मज़ा आएगा। और कुछ लोग जो ये बोले ना कि हिंदू मुस्लिम वाली, ये चीज़ें बिल्कुल गलत है। मैं हिंदू हूँ और पूरी ज़िंदगी हिंदू ही रहूँगा।
और मैंने कोई शादी के लिए धर्म चेंज नहीं किया, ये लोगों का बस एक सोच है छोटी।
अच्छा, तो अब अब जब armaan कहते हैं तो वो मज़ा आता है आपको जो आपने सोचा था कि उससे ज़्यादा आता है?
हाँ, कई बार क्या होता है ना, कुछ चीज़ें ना माँ बाप आपके लिए करते हैं और कुछ चीज़ें आप अपने लिए खुद करते हो, तो मैंने खुद किया।
अच्छा कृतिका, ये तो armaan की कहानी हो गई। आप armaan से मिलने से पहले या आपकी लाइफ, आपका बचपन, आपके बारे में कुछ बताइए। और ये गोलू नाम आपको किसने दिया ये भी मैं जानना चाहती हूँ।
जी, पहले तो गोलू का बता देती हूँ, ये मेरे पेरेंट्स ने नाम दिया जब मैं पैदा हुई थी तो थोड़ी सी चबी थी उस टाइम पे, जैसे अब हूँ।
<laughs> अभी तो आपने वेट काफ़ी लॉस कर लिया ना?
हाँ, काफ़ी वेट लॉस किया है, बट अभी ऑन प्रोसेस है, अभी मेरे को 4 से 5 किलो और कम करना है।
अच्छा, ओके।
तो पेरेंट्स ने नाम दिया और मेरा बॉर्न दिल्ली का है, स्टडीज़ मेरी दिल्ली में रही है और कंप्लीट एजुकेशन दिल्ली से है।
हम्म। तो armaan, आपने जो व्लॉगिंग करी और ख़ुद ने तो पहले सीखा ही और फिर आप ब-, बड़े सक्सेसफुल भी हुए, तो आपने फिर अपने क्या पूरे परिवार को भी सिखा दिया? अभी कई सारे ऐसे मैं देखती रहती हूँ आपके, तो पूरा ख़ानदान क्या व्लॉगिंग करने लगा है अब?
मुझे ये लगता है कि अगर आप जो चीज़ें आपको आती है, अगर आपकी फैमिली है तो आपको उनको सिखाना चाहिए कि जिस चीज़ पे आप हो वो भी उस चीज़ पे पहुँचे।
हम्म।
आज के दिन ना बहुत नीड होती है पैसे की।
हम्म।
अगर आप जॉब करने बाहर जाते हो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये में आपको वो गुलाम बना लेते हैं पूरे दिन, उसके बाद आप अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पाते। और जो व्लॉगिंग है वो सारा चीज़ ही फैमिली के ऊपर रहता है, तो 24 घंटे इंसान फैमिली के साथ रहता है। और उसके साथ साथ मेरा ये था कि भाई मेरी फैमिली ग्रो करे।
तो आपने जो कहा कि भाई अब परिवार में आप व्लॉगिंग कर लो, आपको लोग जाने, तो अब मैं ये जानना चाहती हूँ कि armaan malik, कृतिका और पायल क्योंकि बाहर तो जाते नहीं हैं, उनकी तो एक पूरी जो दुनिया है वो घर में ही बनी हुई है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
आप ये बताइए कि आपका घर जो है, आपने ऑफिस बना रखा है, वो कैसा दिखता है? यानी कि आप जैसे बताते हैं कि ऊपर जिम है, कहीं पर एडिटिंग चल रही होती है, ये सब कुछ बताइए।
असल में क्या ना कि हमारे घर में अगर बात की जाए तो 28 कमरे हैं, मतलब 6 फ्लैट जी, और 6 फ्लैट है हमारे, जिसमें हमारी पूरी टीम रहती है एक फैमिली की तरह।
28।
मतलब कोई किसी से लड़ता नहीं है, झगड़ता नहीं है, तो हमारा ना दिल बाहर नहीं लगता, घर पे ज़्यादा लगता है। क्योंकि जैसे हम घर में एंटर किया, बच्चे मिल गए है ना, टाइम पे सारी चीज़ें मिल रही हैं। अगर हमें जिम करना है तो 2 कदम पे ऊपर जिम मिल गई, नीचे आते डाइट मिल गई। और साथ साथ क्या है ना कि हमें ना मतलब एंजॉय करने के लिए ना बाहर के दोस्त बनाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरे घर में ही 22-23 लोग रहते हैं, तो वहीं पे हमारा दिन चला।
हम्म। अच्छा, वो पूरी टीम ही आपकी एक ही साथ रहते हैं?
पूरी टीम ही, हाँ पूरी टीम ही फैमिली है। अगर मैं एक कॉल करूं तो 25 लोग सामने खड़े हो जाते हैं। और वो ऐसे लोग हैं कि मतलब बिल्कुल दिल लगी है उनके साथ, मतलब होली दिवाली पे भी घर नहीं जाते, वो मेरे साथ ही रहते हैं।
हाँ, वो तो व्लॉग्स में दिख जाता है जो आप सारा फेस्टिवल भी एक साथ मनाते हैं।
हाँ। जी।
कृतिका, आपके लिए एक नई जर्नी है। वैसे तो armaan को आप हमेशा चीकू के पापा, चीकू के पापा ही कहती हैं।
हम्म।
दो सवाल मेरे हैं, एक तो ये चीकू के पापा के पीछे की क्या स्टोरी है? आप armaan भी तो कह सकती थी या कोई और नाम, जैसे, अ, मुझे लगता है पायल गुड्डू आपको बुलाती
हम्म, हम्म।
जी।
हैं तो आप भी बुला सकती थी, लेकिन चीकू के पापा क्यों? और दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है, क्योंकि चीकू को आपने बच्चे की ही तरह हमेशा से रखा, लेकिन अब आप खुद माँ बन चुकी हैं, तो मदरहुड आप कैसे एंजॉय कर रही हैं?
तो पहले तो बताऊंगी चीकू के पापा, एक्चुअली क्या होता है कि आपके जितने मर्जी बच्चे हो जाए, चार हो जाए, दस हो जाए, जो पहला बच्चा होता है ना वो पहला ही होता है। तो मेरे पेरेंट्स के साथ भी यही है कि अगर वो घर से कहीं बाहर भी निकलते हैं ना तो चीना है, कन्नू है, तो कोई भी जो उनको जानता है तो वो बोलता है गोलू के पापा, गोलू के मम्मा।
हम्म।
तो एक जुबान पे वर्ड चढ़ चुका है चीकू के पापा। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है इनको चीकू के पापा बोलना।
अच्छा,
हाँ, गुड्डू भी कभी कभी बोलती हूँ, पर मोस्टली चीकू के पापा नहीं बोलती मैं।
अब जैद के पापा बोलती हैं नहीं?
जैद के पापा कभी नहीं बोलूँगी, अयान तूबा के पापा कभी नहीं।
<laughs>
चीकू है तो चीकू के पापा, क्योंकि वो मेरा पहला बेटा है।
वाह, ये बहुत अच्छा है। और अच्छा, गुड्डू और कभी ऐसा कभी भी आपने नहीं बोला?
नहीं, ऐसा हुआ था हमारे साथ कि ना, अ, जैसे जब बच्चे पैदा हुए थे ना, तो हमने इनका नाम, जैसे मुझे नाम पसंद था जैद, अ, तूबा अयान, और इनके जो हमारे हिंदू नाम है वो कृष्णा, पृथ्वी और क्यारा
हम्म।
क्या रहा?
है, तो वो नाम हमसे बोले नहीं जा रहे।
हम्म।
ऑन रिकॉर्ड वो यही नाम है, मतलब उनके जो भी,
हम्म।
बर्थ सर्टिफिकेट्स हैं उन पे यही नाम है।
अ, सब चीज़ें यही है, पर हम ना अब यही बोल पा रहे हैं, वो निकल ही नहीं रहा।
ओह, अच्छा, अच्छा, क्योंकि आपने बताया कि भाई शुरू से आप चीकू के पापा कहती थी, लेकिन एक कहानी जो मुझे लगता है हर कोई जानता है कि, अ, पहले आप पायल से मिले और फिर बहुत बुरा फेज भी आपने लाइफ में देखा, तो अब मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा उस तरफ भी आप वो छोटी सी कहानी आप बता दें
हम्म।
जी जी जी।
कि पायल से आपकी कैसे मुलाकात हुई और फिर कृतिका से मिलने तक की पूरी कहानी क्या है।
देखो क्या है ना कि ये बातें मुझे लगता है कि शायद, अ, नब्बे परसेंट लोगों ने बहुत बारी सुन ली है, फिर भी मैं बता देता हूँ क्योंकि आज मैं एक नए प्लेटफॉर्म पे हूँ।
हम्म।
तो क्या था ना कि मैं जॉब करता था दस हज़ार रुपये की, तो पैसे जमा करवाने जाता था बैंक में। तो उस टाइम क्या था ना कि पायल बैंक में ही थी, और अब जिसके पैसे लेके जाता था तो पायल को ऐसे ही लगता वो इसी के होंगे।
हम्म। <laughs>
तो वहाँ पे थोड़ा प्यार मोहब्बत हुई और सात दिन में पायल ने घर छोड़ दिया। और सात दिन में, और पायल ना बहुत सारा गोल्ड उठा लाई थी घर से कि भाग तो रही हूँ लेके चलती हूँ।
सात दिन में?
तो मैं जब आया ना, पायल गोल्ड लेके बैठी हुई, कह रही ये लो मैं घर से लाई हूँ।
अच्छा,
तो मैंने बोला ये वापस दे क्या तू, ठीक है ना, वैसे आ जा। तो पायल पहले घर पे वो रख के आई, फिर शाम को घर से बाहर आ गई।
तो गोल्ड क्यों नहीं लिया आपने?
क्या करना था, पूरी ज़िंदगी का एक थप्पा लग जाता है कि भाई लड़की के साथ साथ पैसे भी लेके भाग गया।
अच्छा।
तो हम कमा रहे थे, सब चीज़ें ठीक थी, आज भी ठीक हैं। तो पायल घर रख के आ गई और रात होगी, रात होते ही सुबह मैंने बोला सब ठीक है, कह रही अब ठीक हो या ना हो मैं घर नहीं जा सकती, मेरे घर वाले तो भैया मार देंगे बिल्कुल तरीके से। तो उसके बाद कुछ टाइम बाद अपना बच्चे बच्चे हो गए थे, चीकू हो गया था, चीकू के बर्थडे पे कृतिका आई, फिर वहाँ पे अपना नया पायल की फ्रेंड थी ना, हाँ तो हाँ, फिर मैंने इसकी वहाँ फ़ोटो वोटो ली।
हम्म। कृतिका क्यों आई चीकू के बर्थडे में? अच्छा। <laughs> तो वहीं से।
अब नंबर तो मांग नहीं सकता था, बीवी थी सामने।
हम्म। हम्म।
तो फ़ोटो वोटो ली, फिर मैंने पायल को बोला मैं तेरी फ्रेंड की फ़ोटो है मेरे पास, तो कह रही भेज दो उसको, मैं आपको नंबर देता हूँ। फिर नंबर दिया तो मैं देखता था, मेरी स्टोरियाँ देखती थी, पहले स्टोरी चलती थी ना इंस्टाग्राम देखते थे।
व्हाट्सएप स्टेटस।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, तो वो भेजा।
हम्म।
फिर थोड़े दिन बाद, जैसे सात दिन वहाँ थे तो सात दिन यहाँ थे, तो सात दिन में फिर मैंने इससे भी शादी।
अच्छा, दोनों शादियां साथ साथ दिन में की?
हम्म।
हाँ, पर गैप था ना।
हाँ, मतलब लेकिन फिर भी पहल,
हाँ।
मतलब एक टाइम ड्यूरेशन, हाँ, इट्स सेवन डेज।
जी।
उसके बाद फिर क्या हुआ?
कुछ नहीं, उसके बाद ज़िंदगी थोड़ी सी ऐसे लगा कि भाई रुक गई है, चीज़ें ख़राब हो गई है।
हम्म।
आ, मुझे लग रहा है मैं धर्म संकट में फंस गया हूँ, किसको समझाऊँ किसको ना समझाऊँ, बहुत सारी चीज़ें ख़राब हो गई।
हम्म।
बस उस टाइम तो ये था कि यार कैसे मरा जाए। तो कुछ लोग बोलते हैं ना कि मरना बहुत आसान है, नहीं है, सबसे मुश्किल काम ही मरना है।
हम्म।
आप नहीं मर सकते जब तक आपकी आई नहीं है। तो आ, पायल के घर वाले आए, अचानक से उसको लेके चले गए, लेके मुझे घर से बाहर निकाल दिया, गोलू को घर से बाहर निकाल दिया। फिर हम पाँच छः महीने रोडों पे घूमते रहे। फिर एक छोटा मोटा केस वेस हो गया था मेरे ऊपर, वो अब फ-, सब फ्री हो गया। मतलब बहुत सारी चीज़ें हो गई थी। पायल के तरीके से मैं जेल गया, फिर वहाँ से आया, बहुत सारी चीज़ें।
जेल जाने की क्या कहानी है?
यही है ना कि भाई दो शादी कर लिए, उनके घर वाले भी तो है ना, ऑब्जेक्शन उठा सकते हैं ना वो।
हम्म। और जिस फै- जिस कम्युनिटी से वो बिलोंग करती हैं पायल, वो हम्म।
हाँ, वो, वो गुज्जर समाज से करती है और मैं जाट था, तो फिर हो जाते कलेश।
हम्म। उसके बाद फिर कृतिका को एक्सेप्ट कर लिया।
क्या था ना, फिर पायल घर छोड़ के दोबारा आ गई।
हम्म।
वो कहती है मुझे मरना जीना इसी के साथ है। अब आज के दिन उनके घर वालों से कोई बात नहीं होती।
हम्म।
पहले आठ साल नहीं हुई थी, अब चार साल हो गए।
तो कभी जब आप लोग तीनों बैठते हैं उस उस वक्त के बारे में सोचते हैं तो लगता है कि ये क्या डेस्टिनी ने प्लान किया था ऐसे आगे बढ़ना है या ऐसा होना है?
तो मुझे लग रहा था कि ना ये चीज़ें होनी चाहिए थी, अगर उस दिन नहीं होती तो आज हो जाती, क्योंकि हमारे बीच में ना एक साल का गैप आ गया था।
हम्म।
एक साल तक हम एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे।
हम्म।
हम तो साथ थे पर पायल नहीं कर रही थी। मैं मतलब पल पल तड़पता था चीकू के लिए कि बात हो जाए, बात हो जाए, बात हो जाए। फिर गोलू ने बात की, गोलू हमेशा रहती थी कि मैं बात करूं, चीज़ें ठीक करूं।
हम्म।
फिर गोलू और पायल ने चीज़ें ठीक करके फिर अब साथ हैं।
आपके लिए कितना डिफ़िकल्ट रहा, क्योंकि, अ, अब पता नहीं है कितना सही है, जब बताया कि आप जेल गए तो उस वक्त सिर्फ आपसे मिलने अगर कोई आता था तो वो कृतिका ही थी, ये सही है?
जी जी जी।
तो आपने उस वक्त, क्योंकि अगर मैं जिस, जिस फील्ड में आप लोग काम कर रहे हैं, यानी कि वो डिजिटल सोशल मीडिया, वहाँ पर सब लोगों के रिस्पॉन्स से ही चलता है, यानी कि लोग आपके बारे में क्या कह रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, तो बार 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 ये कहा जाना कि अ, अ, कृतिका की वजह से पायल का घर टूट गया, बहुत सारी ऐसी बातें उस वक्त आप सुनते होंगे, तो आपने ऐसी सिचुएशन से कैसे डील किया?
हम्म, हम्म। <clears throat> वो लाइफ बड़ा मुश्किल था, मतलब कि जिस टाइम पे हमने व्लॉगिंग शुरू करी थी तो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ना नया नई चीज़ थी कि हम तीनों को देखना, क्योंकि उस टाइम पे जब हम वीडियोस बनाते तब तो नॉर्मल था, जब व्लॉगिंग स्टार्ट करी ना तो हमारा रहना, हम कैसे रह रहे हैं, हम क्या-क्या कर रहे हैं दिन में, हर एक एक्टिविटी रिकॉर्ड होती थी।
हम्म।
मतलब मैं उस टाइम बैठती थी, कभी-कभी रोना भी आता था कि यार बहुत लोग बुरे-बुरे कमेंट्स करे, तो armaan जी ने हमेशा मुझे समझाया कि गोलू कमेंट्स को तुझे इग्नोर करना है, इन चीज़ों को नहीं पकड़ना, अगर तू इन चीज़ों से पकड़े, इन चीज़ों के ऊपर फोकस करेगी ना तो कभी आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो ठीक है, फिर मैंने सोचा इग्नोर करती हूँ, तो एक साल इग्नोर करा, उसके बाद जितने भी लोग थे जो 99% मुझे नेगेटिव कमेंट्स देते थे, मुझे और armaan जी को, अब वो सब प्यार करते हैं।
वाह, और ये एक बहुत खूबसूरत जर्नी अगर कहेंगे तो रही है आपकी पर्सनल लाइफ। वैसे तो देखिए, अब जैसा मैंने कहा कि आपके घर में ही आपका एक ऑफिस है, यानी कि आपके घर से ही आपको कहीं नहीं जाना।
जी।
लोग गाड़ियाँ खरीदते हैं, घूमने फिरने जाते हैं और फिर व्लॉगिंग करते हैं, आपका घर में ही सब कुछ है।
जी।
आपकी पर्सनल लाइफ कैसी है ये मुझे लगता है इस, इस क्वेश्चन आंसर के सेशन में हमने सबको बता दिया।
जी।
अब थोड़ा सा पॉडकास्ट को कड़क कर दें?
जी जी बिल्कुल
तैयार हैं कृतिका आप?
बिल्कुल
बिल्कुल तैयार,
armaan,
तैयार हूँ।
बिल्कुल तैयार।
कई सारे कड़क सवाल मैं आपसे पूछ लूँ?
जी जी बिल्कुल तैयार है।
चलो एक, एक अलग राउंड हम इस पॉडकास्ट का अब शुरू करने जा रहे हैं।
जी।
armaan, आपने पहले ये बताया कि आपने अपने रिश्तेदारों को व्लॉगिंग करना सिखाया।
जी।
वो रिश्तेदार तब कहाँ गए जब आपकी अ, मम्मी के इलाज के लिए आपके पास पैसे नहीं थे और सिर्फ शायद तीस पैंतीस हज़ार के लिए आपको अपनी मम्मी को खोना पड़ा।
जी।
तो फिर आपने नहीं सोचा कि अब जब इतना सब कुछ आ गया है तो एक मन में कुछ रहा नहीं मलाल?
असल में क्या था ना, हाँ, आ, कुछ रिश्तेदार जो अभी है ना जिनको मैं ब्लॉगिंग सिखाई, वो मेरे खून के रिश्ते, बहनें हैं मेरी, तो बहनें तो घर में ही थी।
हम्म।
जो रिश्तेदार थे वो बिल्कुल काटा है, मतलब आज उनके घर में कुछ भी होता हो तो मैं नहीं जाता, ना मैं उनको जानता।
हम्म। हम्म।
जैसे अब नाम तो क्या लेना, नाम लेंगे तो नींद नहीं आएगी उनको।
हम्म, ठीक है, कोई बात नहीं। <laughs>
तो सारी चीज़ें मतलब जो अभी जिनको मैंने ब्लॉगिंग सिखाई ये वो रिश्ते हैं जो मेरे बिल्कुल खून के हैं, जैसे बहनें हैं, भांजी हैं, तो ये उस टाइम तो बच्चे थे, तो ये घर के रिश्ते थे, तो इनमें तो कोई दिक्कत थी ही नहीं।
हम्म। हम्म। तो घर के रिश्ते में फिर इतना बड़ा एलिगेशन आपकी बहन ने आप पे लगा दिया, क्या थी उसकी पूरी कहानी बताइए।
असल में क्या होता है ना, लड़ाई झगड़े, कहानी क्या थी मैं आप बता देता हूँ, मैंने आज तक किसी प्लेटफॉर्म में बताया नहीं था। क्या हुआ था कि जो मेरे बड़े भाई साहब हैं वो नशे वशे करते हैं, तो मैंने उसको हमेशा ना फादर की तरह रखा है कि कोई नहीं है तो ये है, इसके लिए मैं सब कुछ करूँगा।
हम्म।
पर क्या ना, जब इंसान नशे करता है ना, जो माहौल है आपके आसपास का, जैसे आज आपने चाय पीनी छोड़ दी, मैं आपके साथ बैठा और मैंने बोला पी लो ना, कुछ नहीं होता, तो आप पी लोगे क्योंकि आप पीते थे, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे ही माहौल होता है नशे वाले लोगों का, तो अगर किसी ने छोड़ दी ना तो वो दोबारा पिला देता है, तो ऐसे ही था।
हम्म।
तो वो पी के आ गया घर। अब मेरा जो सर्कल है, मेरा जो माहौल है, जो मेरी टीम है ना, वो उनको बदतमीजी से बात करता है, उनको लगता है ये गुलाम है मेरे सब, और मैं रखता हूँ ये मेरी फैमिली है।
हम्म। हम्म।
वो तू तड़ाक करना, तो वो ऐसे ही कर रहा था, तो मैंने उसको जाके समझाया, तो मेरी छोटी मोटी हाथापाई हुई भाई के साथ।
अच्छा।
भाई बड़ा है मुझसे, तो गला वाला दबा दिया था उसने मेरा, ठीक ठाक वाला।
हम्म। अच्छा, इतना बात आगे बढ़ गई।
हाँ बढ़ गई थी, क्यों नशे में नहीं पता लगता, पर
तब आपकी बहन कहाँ थी साथ में?
वो आ गई थी ना,
वो वहीं थी सपना दीदी वहीं
अच्छा।
तो अचानक
थी।
हम्म।
से बहन आ गई, और जब हाथापाई हुई तो बहन को धक्का लग गया, और धक्का लग गया, वो गिर गई।
हम्म। अच्छा।
गिर गिरने के बाद उसको बुरा लग गया कि तूने धक्का मारा है। मैंने भाई मैंने नहीं मारा, तू बीच में आई थी, मैंने नहीं मारा, नहीं मारा, बहुत समझाया, पर वो क्या था कुछ चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो बस उसी दिन वो अपने कपड़े उठा के घर चली गई। और जब वहाँ गई तो क्या होता है ना, जो आपके आसपास के लोग होते हैं उनको लगता है कि यूट्यूब ही सब कुछ है, यूट्यूब पे आके हम बोलेंगे तो हमें इंसाफ मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
लोग कमेंट में कहते हैं ना नाइस नाइस, उनसे लगता है कि उनसे उनका पेट भरता है। ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपके रिश्ते ख़राब भी हो गए तो आप कॉल करके ठीक कर सकते हो।
हम्म।
तो कल मैं अपनी बहन से रिश्ता ठीक हुआ, कल मेरे साथ ही थी।
अच्छा, अब सब कुछ ठीक है फैमिली
हाँ
हाँ, अब सब कुछ ठीक है।
में? तो ये जब सारा कुछ हुआ तब कृतिका और पायल दोनों थे आपकी लाइफ में?
नहीं थे, नहीं, हाँ अभी की तो बात है ये,
अच्छा। अच्छा।
अभी ये लगा लो, आप ये लगा लो, इस बात को 9 महीने हुए हैं, हाँ 8-9
अभी मुझे लगा जैद जैद जैद
हम्म।
महीने हुए हैं।
अच्छा,
जैद के बाद की बात है।
हम्म हम्म सब
तो अब सब कुछ ठीक है परिवार में?
हाँ बिल्कुल।
कुछ ठीक है।
तो अब जैसा armaan कृतिका मैंने कहा कि इस पॉडकास्ट को थोड़ा सा कड़क करने का ये समय है, तो अब थोड़ी सी कंट्रोवर्सीज की बात कर लें।
बिल्कुल कर लेते हैं।
तो armaan, मैं शुरू कर रही हूँ एक कंट्रोवर्सी से जो इस वक्त बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रही, एलविश यादव की कंट्रोवर्सी।
जी। जी। जी।
एलविश यादव पर कुछ, हालांकि देखिए जब तक ये मामला न्यायपालिका में है उस पर हम कुछ कमेंट नहीं कर सकते, लेकिन एलविश यादव को जेल जाना पड़ा, हिरासत में जाना पड़ा।
हम्म, जी। जी।
अब इस पूरी कंट्रोवर्सी को आप कैसे देखते हैं?
देखो मैं क्या चाहता हूँ कि मैं क्या, हिंदुस्तान का जो कानून है, सबसे बड़ी बात देखो क्या है ना कि कानून से ऊपर तो कोई है ही नहीं है ना। कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कुछ तो होगा तभी पुलिस अरेस्ट करती है।
हम्म।
ऐसे तो नहीं है कि आपको लेके चली गई, मुझे लेके चली गई।
हम्म।
तो उसके बाद कोर्ट गया, वकीलों ने चीज़ें की, आज वो बाहर है। तो जब तक किसी को सज़ा नहीं हो जाती तो वो गुनहगार नहीं होता।
हम्म, राइट।
ठीक है, शक के आधार पे आप किसी को भी उठा सकते हैं और वो उनका हक बनता है पूछताछ करने का, और वो पूछताछ हुई, उसके बाद वो जेल गया, जेल के बाद घर आ गया।
हम्म। हम्म। नहीं, लेकिन ऐसे कई सारे और भी एग्जाम्पल्स, मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन थोड़ा सा उनको लगता है कि अच्छा व्यूज़ आ रहा है तो फिर कहीं ना कहीं उनका जो फोकस है वो भटक जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कि आप एक कंटेंट कुछ बना रहे हैं तो आपको जब थोड़ा सा नंबर अच्छा आने लगता है, आप जब थोड़े से पॉपुलर हो जाते हैं, तो थोड़ा सा हवाबाजी वाला जो हो जाता है उस पर क्या कहेंगे?
हम्म। देखो हवाबाजी क्या होती है ना, जो आपके आसपास के लोग हैं उनमें से क्या है ना, कोई मिच्योर ही नहीं है।
हम्म।
एलविश अ, अगर बात की जाए 25-26 साल का लड़का है, ठीक है, उसके साथ जितने भी लड़के हैं वो सब उसी एज के हैं और जो मैच्योर लोग हैं वो घर पे हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब तक इंसान को ठोकर नहीं लगती ना, समझ में नहीं आती बातें।
हम्म।
तो आज अगर एलविश 5 दिन 10 दिन के लिए जेल गया ना, तो वो लगा लो अपने फ्यूचर में 10 साल और आगे चला गया, मतलब समझ के लिए उसको समझ अब इतनी आ जाएगी जीवन में, ना तो वो किसी के साथ हवाबाजी करेगा, ना किसी को छेड़ेगा, ना किसी को उल्टा सीधा बोलेगा।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है अगर वो 5 दिन के लिए गया है, कानून ने उसको लिया है, तो समझदार है, उसने एक पढ़ाई और कर ली जीवन में।
जैसे वक्त बहुत अच्छा टीचर होता है ना, बहुत कुछ सिखा देता है।
हाँ हाँ टीचर, तो ये जो 5 दिन का समय था ना, ये बहुत कुछ सीखा उसने वहाँ पे।
हम्म।
कृतिका, मैं क्योंकि कंट्रोवर्सी की बात कर रही हूँ और एक एक अलग दुनिया, जैसा मैंने इससे पहले भी कहा कि एक अलग ही दुनिया अगर आपके व्लॉग्स पे देखेंगे, चाहे वो इंस्टाग्राम पे आप देखिए या आप यूट्यूब पर देखिए, एक कमेंट सेक्शन में ऐसा लगता है कि एक अलग दुनिया चल रही है, वो कुछ भी कह रहे हैं। तो पहला सवाल तो ये कि क्या आप उन कमेंट्स को पढ़ती हैं?
जी बिल्कुल पढ़ते हैं, हम हर एक कमेंट को पढ़ते हैं, चाहे वो नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो।
हम्म।
और कभी-कभी मुझे और पायल को टाइम मिलता है तो हम लोग उन कमेंट्स का रिप्लाई भी देते हैं, क्योंकि होता है ना वो हमारी फैमिली है, अगर कोई हमारे लिए नेगेटिव चीज़ बोल रहा है तो हमें उसकी एक्सप्लेनेशन देना भी इम्पॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
तो समझा देती हूँ कि ये चीज़ ऐसी है, ये चीज़ वैसी है।
armaan, हर जगह तो आप कृतिका और पायल को साथ रख नहीं सकते, ये तो तय है, क्योंकि आपकी भी इंडिविजुअल, आपकी भी एक पर्सनालिटी है।
जी।
हो सकता है कि क-, कि कहीं पर आपको ऑफर आए, आपको बुलाया जाए और कृतिका पायल को ना बुलाया जाए, या फिर कृतिका पायल को बुलाया जाए, आप वहाँ पर ना जाएं, तो कोई लड़की हो सकता है और हो।
हम्म। हम्म।
तो ये हर बार ये तीसरी तीसरी तीसरी, ती-, इससे कैसे डील करते हैं आप?
डील क्या करना, मुझे ऐसा लगता है कि मंद बुद्धि लोग हैं, दिमाग बहुत ही कम है लोगों में।
हम्म।
अब ऐसे भी लोग हैं जैसे कोई मेरी बहन है जो किसी ने नहीं देखी, वो मेरे साथ वीडियो बनाई थी तीसरी वाइफ, तो मुझे कई बार जो मेरी बहन है या फिर कोई फ़ैन है तो मुझे कमेंट ऑफ करने पड़ते हैं उनकी इमेज के लिए, क्योंकि ना मतलब ऑफ ही कर देता हूँ मैं।
हम्म। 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 या लिमिटेड करने पड़ते हैं, जैसे मैं देख रही हूँ। हाँ, हाँ।
क्या करता हूँ ना, क्योंकि ना उनकी जो फैमिली है ना वो नहीं समझेंगी, उनको बुरा लगेगा, तो फिर मुझे ऑफ करने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
और ये लोग वही हैं मतलब जो मतलब हर टाइम उल्टा सीधा बोलते हैं, इनके दिमाग में गंद चलता है।
हम्म। armaan malik बहुत पॉपुलर हैं, बहुत अच्छी व्लॉगिंग करते हैं, बहुत बढ़िया सिंगर है।
हम्म।
आगे मैं आपसे एक गाना भी सुनने वाली हूँ। तो मुझे ये बताइए कि अगर आप अच्छा कर रहे हैं तो किसी सिंगर को आपके इस नाम से क्या आपत्ति हो गई?
हम्म। आपत्ति क्या थी ना कि कुछ लोगों को ना इनसिक्योरिटी हो जाती है जीवन में ना।
हम्म।
अब जो सिंगर था वो साल में एक दो गाने आते हैं या व्लॉगिंग डेली चल रही है, तो चीज़ें ना बड़ी होती जा रही थी।
हम्म। हम्म।
तो सामने वाले को लगा भाई मेरा नाम लेके यूज़ कर रहे हैं, तो भाई मैंने तो कहीं नाम यूज़ ही नहीं किया, ना कभी पोस्टर देखा, ना मैंने कभी कोई फिल्म लगाई, ना कोई थंबनेल यूज़ किया।
हम्म। हम्म।
तो आसपास के मैनेजर लोग होते हैं जो पंगे लेते हैं।
लेकिन उन्होंने कहा कि हर सुबह जब मैं armaan malik से जुड़ी खबरें, कुछ ऐसा करके, उन, armaan malik सिंगर हैं, मैं बता दूं, अ, उन्होंने armaan malik यानी कि जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं उनको लेकर बड़ा कंट्रोवर्शियल, हालांकि बाद में आपने उस पर एक व्लॉग भी बनाया, आपने पायल ने, अ, आप तीनों ने मिलकर, लेकिन अ, फिर आपने कहा कि भाई मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ तुमको बता देता हूँ, हाँ, कि तुम पहले आए कि मैं आई, तो, <laughs> तो मतलब इस तरह की कंट्रोवर्सी क्यों?
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। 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 बड़ा हूँ मैं तुमसे। देखो एक नाम के ना हज़ारों लोग हैं, पर कुछ लोगों को लगता है कि मेरा नाम मेरा ही है, तो गलत फहमी है।
हम्म। हम्म।
तो आजकल लोगों ने नाम पैटर्न करा लिया अपने।
एक कंट्रोवर्सी और, ये तहलका प्रैंक सनी जिनका नाम है, वो उन्होंने काफ़ी सारे वीडियोस आपके अपलोड किए कि देखो ये armaan malik मुझे धमकी दे रहा है, रुको armaan malik का फ़ोन आ रहा है, ऐसे करके कई सारे वीडियो, वो क्या था?
जी। हम्म, हम्म। हम्म। देखो क्या था, अब वो सारा प्रैंक ही था। जिस टाइम हमने ये शूट किया था या वीडियोस बनाई थी उस टाइम कोई कंट्रोवर्सी थी ही नहीं, ये एक बनाई हुई कंट्रोवर्सी थी।
हम्म। अच्छा, व्यूज़ के लिए?
अब बाद में व्यूज़ के लिए, बाद में इसको एक सच, उनके व्यूज़ के लिए, मेरे तो आते ही थे और आज भी आ ही रहे हैं, उनके लिए।
आपके लिए, उनके लिए? हम्म, हम्म।
मतलब होता ना किसी की थोड़ी सी हेल्प कर देते हैं कि लो भाई कोई बात नहीं, किसी गरीब का भला हो जाए, हाँ वो वाला।
हम्म। हम्म। भला कर दिया। <laughs>
तो बाद में मतलब कभी खुल के सामने ही नहीं आए, बताया नहीं लोगों को कि भाई कंट्रोवर्सी थी या नहीं थी।
हम्म। हम्म।
अम,
तो यानी पहली बार पता चल रहा है कि वो कंट्रोवर्सी बनाई हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल बनाई हुई थी। ऐसा थोड़ी हो सकता है। एक बात बताओ, मेरी आपसे कंट्रोवर्सी है, मैं आपके घर आ सकता हूँ?
हम्म। नहीं, मैं क्यों आने दूंगी?
और अगर आ भी गया, धमकी दे भी दी, तो वो पुलिस केस नहीं होगा आदमी के ऊपर?
हम्म।
हम्म, तो सारा स्क्रिप्टेड था। मेरे पास अभी भी स्क्रीनशॉट रखे हुए हैं, मेरे पास वॉइस रिकॉर्ड है, बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी।
हम्म। तो भाईचारा है ते- तहलका से?
भाईचारा, हाँ बात बात होती रहती है, बोलती रहते हैं।
भाईचारा है, बात तो ना भाईचारा। <laughs> मैं फंसा रही हूँ क्या?
भाईचारा नहीं, नहीं भाईचारा नहीं, मतलब एक सामने से मतलब के लिए कॉल आती है तो हम हाँ हूँ करके काट देते हैं।
<laughs> अच्छा। हम्म। अच्छा, वैसा वाला भाईचारा, ठीक है, मैं हम सब समझ गए कैसा भाईचारा है।
हाँ।
<laughs> अच्छा कृतिका, एक सैलून था, मैं चाहूँगी आप दोनों इसका आंसर दें, अ, जिसको लेकर कई सारे वि- शायद व्लॉगिंग भी आपने की, आपने दिखाया एक बड़ा अच्छा सा सुंदर सा सैलून आप लोग ने खोला, लेकिन उसको लेकर कुछ कंट्रोवर्सी हुई, क्या हुआ उसमें, मैं चाहूँगी आप दोनों बताएं।
हम्म। हम्म। मैं बताता हूँ, देखो आज हम सोशल मीडिया पे है ना, एक रुपया हो सोशल मीडिया हो तो लोग कहेंगे भाई एक सोशल मीडिया को रख लेते हैं, पैसा तो हर किसी के पास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा था कि भाई हम पार्टनरशिप करेंगे, इन्वेस्टमेंट आपकी, प्रमोशन
हम्म।
सोशल मीडिया हमारा।
और हमारा, हम एक रुपया नहीं लगाएंगे।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो कह रहे ठीक है डन। तो भाई थे बिल्कुल, होता नहीं है कि भाई सब कुछ आप ही हो हमारे लिए और हमारे लिए आप ही हो।
हम्म।
तो बाद में जब चीज़ें बड़ी होने लग गई ना तो सामने वाले को गलत फहमी होगी कि भाई ये तो हम ही चलाएंगे, इनका क्या रोल है। तो वहाँ पे कैमरे हटा दिए पहले तो अंदर के, ठीक है। फिर हमें हिसाब नहीं मिल रहा था रोज़ वहाँ पे काउंटर पे। वो जो लोग थे ना, जितने लोग टीम रखी हुई थी वो उन्हीं की थी, हम दो लोग या तीन लोग ही थे जो सबसे अलग थे।
हम्म। हम्म।
काउंटर का कैमरा नहीं है हमारे फ़ोन में, हमारे अंदर जहाँ हम बैठते थे, क्योंकि ना वहाँ सारे ना वॉइस वाले कैमरे थे, वो हटवा दिए।
हम्म।
मतलब जिसके दिल में चोर होता वो ऐसी हरकत ही करता है।
हम्म। अच्छा, आपको कहा नहीं कि भाई अब ये खत्म है?
ख़राब है, ख़राब है, अभी ये ख़राब है, ठीक करने के लिए बोला हुआ है।
हाँ। हम्म। अच्छा।
मतलब टालना।
मैंने बोला चलो टालना।
हम्म।
फिर मैंने बोला चलो फ़ोन में चला दो भाई, इसके गोलू के फ़ोन में चला दो। अब बुला रखा, आने वाला है।
हम्म।
तो सारी टीम उन्हीं की थी, मतलब कोई भी कन्वर्सेशन होना, पीछे बुराई करना, लेना देना करना।
हम्म। हम्म।
तो किसी लड़के के ना पैसे देने थे उनको, तो वो लड़का पहुंच गया वहाँ।
हम्म। हम्म।
तो उसने ना समझदारी क्या की, फ़ोन ऑन कर रखा था और सामने से उन्होंने गाली गलौज कर दी मेरे को लेके कि वो ओनर थोड़ी है यहाँ पे काम करते हैं, रखा हुआ है हमने उनको, ये वो
हम्म।
वो कौन होता
फलाना।
वो कौन होते हैं?
अच्छा।
तो वो हमारे पास आ गई रिकॉर्डिंग। जब हमने वो रिकॉर्डिंग सुनाई सामने वाले को, जो भी था उसका मालिक, तो रो के दिखाना हर बात, मतलब जो झूठा इंसान होता है ना वो हर बात पे रोएगा सच्चा बनने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो रोना पीटना, नहीं नहीं फलाना नहीं बोला फलाना, अब रिकॉर्डिंग सुनाने के बाद तो जवाब ही नहीं था ना।
हम्म।
फिर मैंने कुछ पैसे लेने थे उनसे, 35 लाख रुपए जो मैंने लगाए थे उसमें।
हम्म।
तो उसी टाइम हाथों हाथ कि भाई बस अब तो ख़त्म हो गया, पता लग ही गया इनको, अब तो निकालना ही पड़ेगा।
हम्म।
तो फिर मैं बोला भाई देखो, जैसे हमारा भाईचारा था, जो उनके हस्बैंड है उनसे आज भी प्यार है मेरा और पूरी ज़िंदगी रहेगा।
हम्म। हम्म।
तो उस टाइम मेरी बात बात हुई और हमारा लेन देन उसी टाइम ख़त्म हो गया।
हम्म।
उसके बाद वो अपने घर खुश है। हम
उससे, उस सैलून से अब आपका कोई लेना देना नहीं है किसी भी रूप में?
नहीं।
देखो कुछ लेना देना हो या ना हो, पर नाम तो हमारा ही चलता है ना।
हम्म।
आदमी कुछ भी कर ले, नाम को हटाने के लिए वो चल रहा है, सब चीज़ें चल रही हैं, पर लोग आ जाते हैं वहाँ पूछने armaan का है, कृतिका का है, armaan का है।
अच्छा, वो चल रहा है अभी वहाँ पे है? हम्म। अच्छा, क्योंकि उन्होंने शुरू से वही देखा।
हाँ, तो वो चीज़ें ना अभी हजम नहीं हो रही लोगों को।
हम्म। अच्छा कृतिका, क्योंकि कंट्रोवर्सी की हम बात कर रहे हैं, अब एक सवाल मेरा आपसे इसीलिए है क्योंकि आप जब भी कमेंट्स देखते हैं, और मैं कमेंट्स पे इसीलिए इतना ज़्यादा फोकस कर रही हूँ क्योंकि एट द एंड हम सब, आप जो भी कर रहे हैं वो सोशल मीडिया के लिए ही है ना, यानी कि आप जो काम कर रहे हैं वो दैट इज़ फॉर डिजिटल।
हम्म।
तो वो जो कमेंट्स होते हैं जो मैंने कहीं, क्योंकि रिसर्च भी मैंने बहुत सारी की, तो वो किसी वीडियो में armaan जी के लिखेंगे कि भाई देखा ये तो कृतिका को ज़्यादा प्यार करते हैं, किसी में लिखेंगे देखा वो हमेशा पायल को इग्नोर करते हैं। और आज मैं बता दूं, ये पॉडकास्ट देखने के बाद भी हो सकता है कुछ लोग ये कह दें कि देखा armaan तो पायल को लेके ही नहीं आया।
पायल नहीं आई।
हम्म।
तो मुझे बताइए कि क्या ये आप दोनों में, आप में और पायल में किसी भी तरह का कोई डिफरेंस क्रिएट कभी करता है या पहले करता था?
नहीं, कभी भी नहीं। मेरे में और पायल में कभी भी डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ इन चीज़ों की वजह से, क्योंकि लोगों का काम है बोलना, लोग बोलेंगे।
हम्म।
अगर मैं armaan जी के साथ इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाती हूँ रोमांटिक, ठीक है, अगर हम बना लेते हैं उस पर कमेंट आता है कि आपने पायल के साथ वीडियो नहीं बनाई, आप पायल को टाइम नहीं देते, अगर पायल के साथ होती है तो मुझे टाइम नहीं देते।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो देखो लोगों का काम है बोलना और हम इन चीज़ों को क्लैरिफाई नहीं कर सकते। हमें पता है कि हम तीनों का जो प्यार है वो एक टूट, मतलब कि इतना प्यार है कि वो कभी भी हम अलग नहीं हो सकते।
हम्म। हम्म, यानी कि अगर और सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो अब इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना?
नहीं, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता इन कमेंट से।
हम्म। अच्छा armaan, क्योंकि, अ, एक और कंट्रोवर्सी, अच्छा पता नहीं क्यों armaan malik के बारे में जब मैं पढ़ रही हूँ तो इतनी सारी कंट्रोवर्सियाँ, एकदम ऐसा लगता है कि एक फहरिस्त लंबी है। ये विवेक चौधरी का क्या मामला है और क्या दिक्कत है? मतलब वो, वो तो ये कह रहे हैं कि भाई उसकी तो दो शादी हुई ही नहीं है, वो तो ये कह रहे हैं।
अब देखो मैं यही बोलूँगा, जिन्हें ज़िंदगी में कुछ नहीं किया होता ना, वो कुछ भी बोल देते हैं।
हम्म।
और जिनका आप नाम ले रहे हो वो तो अब ख़त्म ही हो गए, उनका तो नाम मैंने सुना ही नहीं बहुत टाइम से।
<laughs>
<laughs> नहीं।
बिल्कुल सही बात है।
और ये वो लोग हैं जो किसी के पचड़े में जाके अपनी हवाबाजी करते हैं। मेरा दोस्त है लखन, उनके घर में छोटा मोटा बातचीत होती है, हर घर में होती है ना, तो वहाँ जाके जज बन गए थे, वहाँ जाके उनकी चीज़ें ख़राब कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप, आप और हम साथ घूम रहे हैं, आप और हम साथ घूम रहे हैं, हम साथ में खाना पीना कर रहे हैं, तो ज़िंदगी में जब किसी ना निभे ना तो अपना साइड हो जाओ, नमस्ते बोल के।
हम्म।
तुम ये नहीं है कि पीठ पीछे ये बोलोगे कि मैंने तुम्हें ब्लॉगिंग सिखाई है, मैंने तुम्हें ये करा, मैंने तुम्हें वो किया।
हम्म।
आज लखन नीतू उस प्लेटफॉर्म पे हैं, मतलब वहाँ तक जाने में सामने वाले को दस साल लग जाएंगे।
हम्म।
उनको तुम कह रहे हो मैंने सिखा, चलो भाई तुम यारी दोस्ती में जो सिखा दिए सिखा दिया। अब लखन के लिए मैं पंगे ले लेता हूँ, लखन रहता है चुप, तो मैं लखन के लिए मेरी लड़ाई हो गई थी उससे,
हम्म। हम्म। अच्छा, आपका और लखन का भाईचारा थोड़ा टॉप पे है?
वो अटूट वाला।
वो तो टॉप है, बहुत ही बढ़िया।
अच्छा,
हाँ।
हम्म।
तो ये जो उनका पर्सनल कॉन्फ्लिक्ट है जो सब भी, क्योंकि अब देखिए इसीलिए हम इस पे बात भी कर पा रहे हैं क्योंकि ये मुझे लगता है ये ज़माना भी कुछ अलग ही है कि हाँ।
हम्म। सोशल मीडिया में क्या है ना, जब आप साथ बैठे हो ना, अगर हम एक फील्ड के हैं, अगर रोज़ हम हैं, अगर हम एक फैमिली भी हैं, तो कहीं ना कहीं जलन फैक्टर आ जाता है कि सब्सक्राइबर को लेके, व्यूज़ को लेके,
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले मैं डालूंगा व्लॉग।
पहले मैं डालूँ। अब कोई कंटेंट है, जैसे किसी घर में शादी है, उस घर में दो व्लॉगर है, तो लड़ाई हो जाती है कि मेरा कंटेंट था तूने क्यों डाल दिया, तेरा था मैंने क्यों डाल दिया।
हम्म। हम्म।
जो समझदार है ना वो कहता है भाई तुम कर लो, और लखन बहुत समझदार है, वो कहता है भाई ये लो तुम ले लो, पीछे हट जाता है।
हम्म। लेकिन उनका जो ये फैमिली का, अ, जो, जो भी सारा कॉन्फ्लिक्ट इस वक्त हम देख रहे हैं, मतलब ये तो कोई नया ही तरीका है कि उधर से पिता कह रहे हैं, उधर से मतलब बच्चे को रिप्लाई करना, मतलब इसको आप कैसे देखते हैं? मतलब ये, ये, ये कैसी चीज़ है?
मैं इसको देखता हूँ कि ना ये चीज़ें पता कौन ख़राब करवा रहा है, आसपास के लोग, जैसे विवेक चौधरी आपका नाम लिया, उसके साथ साथ क्या है ना कि आप कमेंट में चले जाओ, आपको ये समझने के लिए आपको दस साल लग जाएंगे, या तो आप उस पर माइंड फ्री हो जाओ।
हम्म। हम्म।
वो क्या करते हैं कमेंट पढ़ के रिप्लाई दे देते हैं। अब कमेंट में आ गई कुछ उल्टी सीधी बात तो ये लखन के सब्सक्राइबर हैं, और लखन के पास चले गए तो ये उनके सब्सक्राइबर हैं, तो ऐसी लड़ाई चल रही है।
हम्म। हम्म।
तो उनको समझना पड़ेगा कि भाई हम सब एक ही हैं, जो ये बातचीत उल्टी सीधी कर रही है बाहर के लोग हैं, और आखिरी में फैमिली फैमिली होती है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, और जैसे कि अभी है तो सब एक है, मज़े से ज़िंदगी जी रहे हैं।
हम्म। हम्म।
थोड़े दिन में चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, पर
हम्म। हर परिवार में झगड़े होते हैं।
हम्म।
पर सोशल मीडिया में मत लाओ ना,
हाँ, नहीं, ये नहीं करना चाहिए ना, यही मैं पूछना चाह रही थी
नहीं करना चाहिए, राइट।
ऐसे डाल देते हैं
हम्म।
कि मेरे बेटे ने ऐसा कर दिया, मेरे पापा ने ऐसा कर दिया।
घर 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 में मत लड़ो यार।
नहीं करना चाहिए।
मैं कह रहा हूँ एक दरवाज़ा बंद करके ना मार पीट करो तसल्ली से, झगड़ा करो तसल्ली से करो, पर ना बाहर मत सुनाओ, क्योंकि ना घर में आठ लोग हैं, बाहर आठ लाख लोग हैं, तो चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, कोई भी उठा लेता है।
हम्म। और कोई मौके का फ़ायदा भी उठा लेता है। अच्छा, अ, क्योंकि एक बार के लिए मैं कहूँ कि सोशल मीडिया ऐसा लगा कि हैंग हो गया, मतलब कोई भूचाल आ गया जब आपने ये अनाउंस कर दिया कि भाई मेरी दोनों बीवी एक साथ प्रेग्नेंट हैं।
प्रेग्नेंट है। हाँ।
तो पहला सवाल तो मेरा ये है कि इतिहास में पहली बार तो ऐसा हुआ नहीं होगा, या इतिहास में पहली बार तो armaan malik ने दो शादी की नहीं, इससे पहले भी होती आई है, अभी भी हो रही है, और कई सारी फिल्में, अ, जैसा हम बात कर रहे थे कि आप देखेंगे तो कई सारी फिल्मों में भी इसे उस तरीके से प्रमोट किया जाता है।
हम्म। हम्म। आप ज़्यादा दूर मत जाओ ना, आप पंजाब की अब कोई भी फिल्म उठा लो, कोई भी,
हम्म।
लेटेस्ट कोई भी।
कोई भी उठा लो, जट नू चुड़ैल टकरी और परोना, मतलब जितनी भी सब दो दो बीवियाँ लेके
हम्म।
सौकन सौकनी वाला।
आ रहे हैं, सोकण सोकणे
हम्म।
हम्म।
सारे, मतलब वो तो हम थे ना ओरिजिनल, वो तो अब वहाँ फिल्में बन रही हैं।
हम्म।
चलो हमने फिल्में नहीं बनाई, हम तो ब्लॉगिंग कर रहे हैं, पर ये शुरू तो यहीं से हुआ है।
हम्म।
और हम तो ये भी नहीं कहते कि भाई तुम दो शादी करो, हमारे चलो चलो कुदरत ने कर दिया चीज़ें, तुम एक से भी हाथ धो बैठोगे, मत पंगे लेना, चीज़ें ख़राब हो जाएंगी, चलो ये तो इनकी निभरी है, हाँ, उसको संभालो भाई, उसका ध्यान रखो, उससे ऊपर कोई नहीं है।
हम्म। हम्म। जो है उसे संभालो, हाँ ठीक से। <laughs> हम्म। तो ये जो, अ, दोनों, अ, आपकी वाइफ एक साथ प्रेग्नेंट हुई, आपने, अ, सोशल मीडिया में, मुझे पूरा यकीन है कि एक अलग तरीके का रिस्पॉन्स भी आपने उस वक्त फेस किया होगा, जो लोग भी कह रहे हैं।
हम्म।
तो उसके बाद लोग बड़ा, अ, हालांकि अभी भी लोगों को बड़ा इंटरेस्ट रहता है कि armaan malik, अ, खाना किसके साथ खाते होंगे, वो सोते किसके साथ होंगे, वो घूमने किसके साथ, इस तरीके की बातें होती हैं। तो वो एक जो जर्नी आईवीएफ की भी आपकी रही, उसके बारे में मुझ-, कृतिका से मुझे लगता है कृतिका
होती रहती जी।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
आईवीएफ की जर्नी के बारे में ज़्यादा बता पाएंगी। वो आईवीएफ की जर्नी आपके लिए कैसी रही?
वो आईवीएफ की जो जर्नी थी पायल की, मतलब कि एक तरह से डिफ़िकल्ट भी रही।
हम्म।
और क्योंकि ना क्या हुआ था, जब उसने ट्राई करा ना आईवीएफ के लिए, तो फर्स्ट आईवीएफ हमारा फेल हो गया था।
हम्म।
Then जब फेल हुआ था ना, तो एक, अ, होता है ना, एक औरत हिम्मत हार जाती है कि यार मैंने एक सोचा था, एक सपना था कि मैं प्रेग्नेंट होंगी और वो सपना टूट सा गया। बट मैंने और armaan जी ने पायल को समझाया, मैंने कहा नहीं, लिव it, जो हुआ हो गया, एक काम करते हैं, मैं इसको सेकंड चांस देती है और हमें ना पक्का विश्वास है कि सेकंड चांस में ना कंसीव तो करेगी करेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही बात हुई, पायल को हमने बोला कि तू अपना आईवीएफ के सेकंड चांस के लिए जा। तो सेकंड चांस के लिए आपको 1 मंथ का वेट करना होता है।
हम्म।
तो उस 1 मंथ के अंदर by God grace I was pregnant, मैं प्रेग्नेंट हो गई नेचुरली।
हम्म।
और जैसे मैं प्रेग्नेंट हुई आफ्टर 15 डेज, क्योंकि 15 डेज का डिफरेंस था, 15 डेज बाद मुझे पता चलता है कि पायल का सेकंड आईवीएफ सक्सेसफुल हो गया, तो पायल भी प्रेग्नेंट हो गई।
हम्म।
तो ये बहुत ही बड़ा मतलब कि एक, अ, गॉड का गिफ्ट था हमारे लिए कि हम दोनों एक साथ प्रेग्नेंट हुए, क्योंकि मेरे ना इससे पहले भी जो प्रेगनेंसी थी ना वो फेल हो चुकी थी, मतलब कि 3 प्रेगनेंसी, मेरी मेजर प्रेगनेंसी फेल हो गई थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता था शायद भगवान चाहता है कि मेरी जो जर्नी है ना वो पायल के साथ ही चले, हम्म।
हम्म। तो इसीलिए कोइंसिडेंस भी रहा कि एक ही साथ हुआ और फिर एक सेंसेशन एक सोशल मीडिया का हो गया, क्योंकि
कि
हाँ बस।
हम, हम बच्चों की बात कर रहे हैं।
दोनों एक साथ हुए हैं, राइट,
armaan malik, अ, मंदिर भी जाते हैं, गुरुद्वारे में भी उनकी तस्वीर आती है, मस्जिद भी जाते, वो दरगाह भी जाते हैं और पूरे परिवार के साथ जाते हैं। अब बच्चों का जो तीनों जो बच्चों का नाम आपने रखा, वो लोग, लोगों ने कहा कि ये तो मुस्लिम धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का नाम है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे बयानबाजी पे जब इस तरीके के लोग करते हैं, और फिर एक खबर ये भी आई कि भाई उन्होंने तो बदल दिया है नाम, तो ये सब क्या था और इसको आप कैसे देखते हैं?
हम्म। देखो, मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि मैं हिंदू हूँ और मैंने बच्चों का नाम मुस्लिम रखा, तो हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं होता, सब भाई भाई होते हैं।
हम्म।
हम हिंदुस्तान में रहते हैं, यहाँ पे सब लोग हैं, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन अपने सरदार जी सब लोग हैं ना, तो पूरा हिंदुस्तान हमारा है।
हम्म।
तो मैं यही बोलूँगा जितने भी लोग मुझे सुन पा रहे हैं, हिंदू मुस्लिम मत करो। अगर देखो, मैंने अपने घर में गुरुद्वारा साहिब की फ़ोटो है, दरगाह की भी फ़ोटो है, भगवान एक ही है।
हम्म।
समझ रहे हो? तो नाम से कुछ नहीं होता, आप ओरिजिनल में क्या है वो आपको पता है।
हम्म। और armaan malik ने बता दिया है क्योंकि लोगों को बड़ा कंफ्यूजन रहता था क्योंकि armaan फिर मलिक इस, इस तरीके का कि कहीं उन्होंने धर्म तो हाँ जाटों का होता है,
तो हम्म नहीं, मलिक जो सरनेम है ना वो जाटों का है।
हम्म।
हाँ
लेकिन वो कनेक्शन वो ये होता था कि कहीं दो शादी करने के लिए उन्होंने धर्म तो नहीं बदल दिया।
हाँ। नहीं नहीं नहीं, देखो शादी के लिए भगवान अ, मतलब जितने भी हमारे हिंदू भाई सुन रहे हैं तो मतलब करना भी नहीं चाहिए, ठीक है।
हम्म।
और हिंदू धर्म बहुत बड़ा धर्म है और उसको छोड़ के आप दूसरे धर्म में कैसे जाओ? जो कुदरत ने आपको दे दिया, अगर आप वो खुद ही चेंज करोगे तो आपसे गंदा आदमी कोई है ही नहीं।
हम्म। अच्छा, अब क्योंकि हम धर्म की बात कर रहे हैं, अभी एलविश यादव और मुनव्वर फारूकी की एक बड़ी कंट्रोवर्सी हुई कि गले लगा लिया, फिर एलविश यादव को कई सारे व्लॉग्स उस पर करने लगे, मैं नहीं जानती आपने देखा वो कि नहीं, तो एलविश यादव को, अ, लो, उन लोगों से जो हिंदू भाई थे उनसे माफ़ी तक उसने मांगी, तो क्या किसी मुस्लिम दोस्त को गले लगाना गलत बात है?
देखा देखा मैंने, मैं देखता रहता। बिल्कुल गलत बात नहीं है। देखो एक टीम थी वो, है ना, एक टीम में आप खेल रहे हो, चीज़ें हैं, है ना।
हम्म।
तो ये थोड़ी है कि कोई मोमडन आके अगर मेरे गले लगता है तो मेरा दुश्मन हो गया, मैं हिंदू हूँ।
हम्म। हम्म।
अगर जैसे अब मैं किसी गले लगता हूँ, मोमडन बहुत सारे मेरे दोस्त हैं, बहुत जिगरी दोस्त है, सफ़ी भाई है मेरे, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, तो मैं उनसे बहुत प्यार प्रेम है मेरा।
हम्म। हम्म।
तो ये छोटी सोच के लोग होते हैं।
हम्म।
अब जैसे जो एल्विश के सब्सक्राइबर हैं, है ना, वो उसको थोड़ा सा पॉक कर देते हैं चीज़ों को ख़राब करने के लिए, फिर वो सोशल मीडिया पे आके चीज़ें बोल देता है, है ना।
हम्म। हम्म।
पर अब जब वो जेल गया, अब जेल से बाहर आया, अब वो हर चीज़ सोच समझ के बोला करे।
हम्म।
पहले तो कुछ भी बोल देता था, लोग कहते थे इसके ब्लॉग क्यों चल रहे हैं, किस लिए चल रहे हैं, क्योंकि वो इसके ब्लॉग इसलिए चलते थे क्योंकि नोटीपन, हर चीज़, उसके यार दोस्त, क्योंकि समझदार कोई साथ में है ही नहीं, बड़े लोग घर बैठे हुए हैं।
हम्म।
तो हिंदू मुस्लिम मत करो, और मैं कहता हूँ भाई मिल के रहो बस।
हम्म। अब armaan malik का सपना क्या है, आगे क्या एम क्या है, सोचा है कुछ?
बस हमने एक प्रोडक्ट लॉन्च करना है अभी, और वो सरप्राइज़ है।
हम्म। अच्छा।
और साथ साथ हम एक स्किन का क्लीनिंग कर रहे हैं बहुत बड़ा चंडीगढ़ में ही, तो उसी पे काम करेंगे।
हम्म। कंगना रनौत की खबर ये है कि वो, अ, लोकसभा का चुनाव लड़ रही हैं, तो हालांकि ऐसा नहीं है पहले कोई अभिनेत्री चुनाव नहीं लड़ी, कई सारी हैं, मौजूदा सांसद भी हैं, तो ऐसी खबरें जब सामने आती है तो क्या कभी पॉलिटिक्स में जाने का armaan malik ने सोचा?
हम्म। जी। जी। बिल्कुल नहीं है भैया, मैं मेरे घर में ही अपना चलता है सब कुछ ठीक ठाक, तो इतना बोझ मैं अपने कंधों पे नहीं उठा सकता।
हम्म। <laughs>
मैं चाहता हूँ मैं अपनी फैमिली को पूरी ज़िंदगी टाइम दूँ, और देश को टाइम देने के लिए हमारे मोदी जी हैं, तो बस।
हम्म। अच्छा, अ, इसके अलावा एक सवाल मेरा, क्योंकि आपने, अ, प्रधानमंत्री का नाम लिया है, अभी रिसेंटली एक, अ, अवार्ड रखा गया जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन इन्फ्लुएंसर्स को दिया जो किसी ना किसी रूप में एक बड़ी ऑडियंस को, अ, इन्फ्लुएंस करते हैं। आज से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ, यानी कि कहीं प्रधानमंत्री आए, कहीं सरकारें आई, अगर मैं ये कहूँ कि वो लोग जो फ़ोन लेके कुछ ना कुछ करते रहते हैं, उनके मम्मी पापा पूछते थे कि भाई ये क्या है, why are you doing this, और अब जब वो स्टेज पे जा रहे हैं, मोदी जी उनको अवार्ड दे रहे हैं, सम्मानित कर रहे हैं, ऐसे कई सारे दोस्त आपके भी होंगे जिन्हें अवार्ड मिला होगा, तो आपको कैसा लगता है?
बिल्कुल। हाँ हाँ। सम्मानित कर रहे हैं, हाँ, बहुत गर्व की बात है। हाँ, सबसे जो इन्फ्लुएंस का अवार्ड मिला है अंकित बैनपुरिया, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, अभी कल परसों घर भी आने वाला है, अभी मेरा गाना भी आया था उसके साथ।
हम्म। हम्म।
तो मुझे अच्छा लग रहा है कि जो कल तक ये कहते थे ना क्या यार वीडियो बनाते रहते, जैसे गोलू की मम्मी कहती थी कि तू करेगा क्या, दो दो शादियाँ कर ली, इनको कहाँ से खिलाएगा, तो मैंने गोलू को बोला था मैं सोशल मीडिया से ही खिलाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आज गोलू की मम्मी व्लॉगिंग करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और साथ साथ क्या ना, लोग आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपकी हर चीज़ जानते हैं कि, अ, मुझे चाय नहीं पसंद, मुझे ये नहीं पसंद, मुझे ये खाना, तो वो भी आपकी एक फैमिली बन जाती है।
हम्म। हम्म।
और मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया, आज जितने भी सोशल मीडिया पे लोग हैं उनको एक जगह दी, उनको एक इमेज दी, और साथ साथ उनसे बातें भी करते हैं, वो मुझे बहुत कमाल लगता है कि इतना टाइम निकालते हैं उनके लिए।
हम्म। हम्म। और वो यानी कि उनका एक ये है कि अगर वो छोटे बच्चे से बात कर रहे हैं तो वो उसकी तरह बात करेंगे, यानी वो जानते हैं कि किससे क्या बात करनी है और किसको कैसे, अ, इन्फ्लुएंस किया जा सकता
ब-, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं, एक नई चीज़ है और हर साल ऐसी चीज़ें होंगी तो लोग काम करेंगे और काम करेंगे।
है। हम्म। अब बिग बॉस में या कोई ऐसा रियलिटी शो में जाने का सोचा या कभी ऑफर आया या आएगा तो जाएंगे?
पिछले साल जो था उसमें हमारा ऑफर था, हम तीनों का ही था, अब तीनों नहीं जा सकते हम, बच्चे छोड़ के, बच्चे छोड़, हाँ बिग बॉस का ऑफर था तो तीनों का था हमारा, तो हम
बिग बॉस का ऑफर था? हम्म।
उस टाइम तो बच्चे बहुत ज़्यादा छोटे थे,
हम्म, सर्दियों
हम्म।
चलो अभी तो वन ईयर प्लस हो जाएंगे।
का टाइम था।
तो अभी, अभी फिर आएगा तो तीनों ने सोचा है?
देखो मैं तो कहता हूँ अगर कुछ आएगा तो हम पायल को भेजेंगे।
अच्छा, स-, क्यों पायल को क्यों? अब फिर सवाल है कृतिका को क्यों नहीं? <laughs>
कृतिका थोड़े से ना हमारी बचपना है, उसको ना पागल बना देगा कोई भी।
हम्म। हम्म।
तो गोलू, अ, जो पायल है वो मतलब समझदार है, उसको पता है कितना कहाँ बोलना होता है और कितना बोलना होता है, तो वो लड़ाई भी कर लेती है।
हम्म।
और ये क्या करेगी, ये रोने लग जाएगी।
<laughs> अच्छा, थोड़ा छोटा बच्चा टाइप्स गोलू। हाँ चलो, अब एक, अ, थोड़ा सा और फन के लिए मैंने एक रैपिड फायर राउंड तैयार किया है, एक कृतिका के लिए, एक आपके लिए।
जी।
तो कृतिका से शुरू करते हैं ना।
हम्म।
All cameras on Kritika. Kritika, मैं कुछ नाम लूंगी, जल्दी जल्दी से आपको एक कुछ सिलेक्ट करना है, ठीक है? आई स्टार्ट।
ठीक है, ओके।
छोले भटूरे और छोले कुलचे,
भटूरे, छोले भटूरे, राजमा चावल,
राजमा चावल और कढ़ी चावल, बीचेस और माउंटेन्स, मसाला डोसा और नूडल्स, पिज्ज़ा और पास्ता, चॉकलेट और आइसक्रीम।
माउंटेन, नूडल्स, पास्ता, नो, कुछ भी नहीं। <laughs> मैं मीठा बिल्कुल नहीं खाती।
<laughs> कुछ एक, कुछ अच्छा, कुछ भी नहीं।
चलो for a time being chocolate.
Okay, club और जिम, लॉन्ग हेयर और शॉर्ट।
जिम, लॉन्ग हेयर.
अच्छा, यू आर मिसिंग देम।
हाँ, आई एम मिसिंग देम, मैं दोबारा बढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ।
<laughs> चलो अब, अ, armaan जी की बारी है और एज यूजुअल कुछ डिफरेंट है मेरे पास आपके लिए।
जी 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 बिल्कुल जी।
मैं कुछ यूट्यूबर्स का नाम लूँगी और, अ, आपको जो भी ऑनेस्ट रिएक्शन आपका एकदम से आ रहा है आपको वो बताना है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
I start with Elvish Yadav.
Elvish Yadav.
कुछ बता।
अच्छा बताना उसके बारे में, मतलब बहुत ही कमाल का लड़का है और मतलब जो दिखता वैसा ही है, आ, दिल में छल कपट नहीं है।
<laughs> हाँ।
मैं मिला नहीं हूँ कभी, पर मैं उसको देख के जज कर रहा हूँ और अपने घर वालों के लिए जीता मरता है और मैं भविष्य में चाहता हूँ उसकी बहुत सारी मूवी आए और बहुत आगे जाए।
वाह, तहलका भाई।
तहलका भाई ये फर्जी आदमी है, जिसके साथ रहता है उसी की बुराई करता है।
विवेक चौधरी,
विवेक चौधरी एक झूठा इंसान है, मतलब जिसके साथ रहता है उसी की बुराई करना, उसको एक दो दिन बाद नीचा दिखाना, उनकी फैमिली पे कमेंट करना।
फुकरा इंसान,
फुकरा कमाल का आदमी है, टैलेंटेड है, हर चीज़ नई लेके आना चाहता है और एक यूट्यूब इंडस्ट्री में ज़बरदस्त नाम है।
ट्रिगर्ड इंसान,
ट्रिगर कमाल का है, सभी बच्चे को फ़ैन है उसके और वो खुद भी एक बच्चा है और अपने घर वालों के साथ वैसे रहता है कि मैं कोई यूट्यूबर नहीं और अपनी फैमिली को पूरा टाइम देता है, तो वो मुझे बहुत पसंद है।
पुनीत सुपरस्टार,
पुनीत यार मतलब मेरा दोस्त भी है पुनीत, और साथ साथ उसके अंदर ना वो घमंडी नहीं है कि मैं इतना फेमस हो गया हूँ, और वो भी क्या करता है जितना कमाता है अपनी फैमिली को देता है और दिल का बहुत अच्छा है।
हम्म, आपके दोस्त नीतू और लखन विश,
जितना मैंने कुछ बोला उसमें से जितना मैंने गलत बोला वो हटा के सब कुछ वही है।
<laughs> अंजलि अरोड़ा,
अंजलि अरोड़ा ठीक है, उसने बहुत मेहनत की है, आज अपने घर वालों के लिए उसने अपने घर लिया, वो भी मेरी बहुत अच्छी दोस्त है और मेहनत कर रही है और मैं चाहता हूँ बहुत आगे जाए।
आखिर में कैरी मिनाती,
कैरी मिनाटी भाई ऐसा आदमी है जो सभी बच्चों को उसने गालियाँ सिखा दी हैं, साथ साथ मैं भी उसको देख के दो चार गालियाँ दे देता हूँ और वो हमेशा ही वो करता है जो सबसे अलग होता है, वो जिसमें गालियाँ बहुत ऐड होती हैं।
तो गालियाँ नहीं,
गलत है, गलत है। देखो क्या ना, अगर आज अगर मैं गाली दे दूँ तो armaan ने गाली दे दी है ना, और वो वीडियो चली गई दस मिलियन, जब वो गालियाँ देता है वो वीडियो जाती है सौ मिलियन और सारे बच्चे सुनते हैं, ठीक है।
हम्म
जब कैरी मिनाटी गलत नहीं होता, armaan गलत हो जाता है। तो आज armaan ने दो शादी कर ली, कुदरत ने करवा दी, तो armaan गलत है। पर कैरी मिनाटी जब ऑन कैमरा बच्चों के साथ जो लास्ट वीडियो आई थी जो उन्होंने मेरे ऊपर रोस्ट किया था, उसमें पीछे बच्चा था, आप देखना वीडियो, तो उसने बहुत गंदी गंदी गालियाँ वहीं दे रहा था और वह लड़की है पीछे, छोटी सी लड़की है,
हम्म हम्म
तो वो चीज़ें गलत,
गाली नहीं देनी चाहिए मतलब व्लॉगिंग में।
गाली नहीं देनी चाहिए।
<laughs> अच्छा ठीक है, अब आखिर में मैं जल्दी से चाहती हूँ कि आप ये बता दें कि वो लोग जो आप पायल और कृतिका के फ़ोटोज़ व्लॉगिंग को देख के बहुत भद्दे भद्दे कमेंट करते हैं और ख़ास तौर पर वो ये कहते हैं कि ये एक हाथ से इसको खिलाता होगा, एक हाथ से उसको, या वो किसके साथ सोते होंगे, इस तरीके की जो बातें करते हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं उनको यही कहना चाहूँगा, भाई लगे रहो,
<laughs>
तुम्हारे कमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला,
एक दिन कामयाबी मिलेगी? नहीं मिलेगी ऐसे।
कुछ नहीं मिलेगा।
<laughs>
ये लोग वो हैं कि अगर उनकी बीवी भी छोटे कपड़े पहन लेती है तो ये उनको बोल देते, तो हम कौन है।
हम्म। कृतिका, लोगों को कभी दिक्कत है, कोई मोटा हो गया, आप पतली कैसे हो गई, इतना जल्दी कैसे वेट लूज़ कर लिया, अभी तो वह आप एक बच्चे की माँ बनी है, तरह तरह की बातें होती रहती हैं, आप उन लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
हम्म।
पायल के बिहाफ पे भी बता दीजिए क्योंकि वो आज तो नहीं है हमारे साथ अभी।
जी बिल्कुल, बहुत ही प्यारा ट्रांसफॉर्मेशन करा है पायल ने, इवन मैंने भी करा है। तो लोगों के बड़े सारे सवाल होते ही हैं कितनी जल्दी वेट लॉस कैसे किया।
हम्म।
देखो वेट लॉस आपकी सिर्फ और सिर्फ जुबान से होता है, अगर अपनी जुबान पे कंट्रोल करोगे तो हर किसी का होगा, ये नहीं है कि पायल या मेरा होगा। तो हम लोगों ने अपनी प्रेगनेंसी के बाद पूरा प्रेगनेंसी टर्म अपना जो मन था वो खाया। जैसे ही प्रेगनेंसी हमारी ख़त्म हुआ। तो उसके बाद हम लोगों ने अपना स्ट्रिक्ट डाइट एंड जिम पे आए, तो बस उसी का रिजल्ट है।
एक सवाल armaan मेरा बीच में रह गया, इसीलिए मैं फिर से पूछ लेती हूँ। पेड व्यूज़ आजकल बड़ा चर्चा में भी है, पेड व्यूज़ भी लोग लेते भी हैं अपने आप को पॉपुलर करने के लिए, वो क्या है और क्या आपने कभी इसके बारे में सोचा या कभी ज़रूरत नहीं पड़ी, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखो व्लॉगिंग में तो कोई नहीं लेता है ना, व्लॉगिंग का काम है इनकम सोर्स।
हम्म। हम्म।
अगर आप एक मिलियन व्यूज़ बाहर से लेते हो तो आपको एक लाख रुपए देने पड़ते हैं, और एक मिलियन व्यूज़ के एक लाख रुपए आते नहीं है, तो वो कराएगा क्यों, छोटी सी बात है ना।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जो गाने होते हैं, जो आर्टिस्ट होते हैं, जैसे कोई भी लगा लो बड़ा आर्टिस्ट, किसी का भी नाम ले लो, हनी सिंह का ले लो, बादशाह का ले लो, हनी सिंह बादशाह कंपनी को गाने देते हैं, गाना देने के बाद अपना पेमेंट दी साइड हो गई।
हम्म।
अब वो गाना सेम डे में आप 20 मिलियन कर देते हो, तो वो क्या लोग थोड़ी देख रहे हैं, वो एक स्किप ऐड लगाते हैं कि आपको देखना ही पड़ेगा।
हम्म।
जब आप यूट्यूब खोलोगे तो आपको ऊपर दिखेगा वो गाना, वो हटा के फिर आप देखोगे यार बादशाह का नया गाना है या फिर हनी सिंह का नया गाना है, तो वो पेड व्यूज़ होते हैं।
हम्म। हम्म।
और गानों पे नब्बे परसेंट पेड व्यूज़ ही चलते हैं। क्या होता है ना, एक महीना लोगों को गाना सुनाना, मैंने कोई गाना गाया, मुझे पता कि अच्छा है, मुझे आप तक पहुंचाना है, तो वो आप तक तभी पहुंचेगा जब मैं पेड व्यूज़ लाऊंगा और वो लोगों तक पहुंचाना होता है, एक तरह की प्रमोशन होती है।
हम्म। तो क्या आप इस इस तरह की प्रमोशंस आप भी करते हैं?
नहीं, मेरे गानों पे क्या ना, मेरी खुद की कंपनी है तो मैं वहाँ नहीं करता, क्योंकि मैंने अपनी कंपनी वही करना होता है कि मैंने किया और जो मेरी ऑडियंस सुनती है सुन ले, क्योंकि मेरी जो कंपनी है उस पर लास्ट गाना मेरा चालीस मिलियन गया नंबर वन रिकॉर्ड पे, तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती।
हम्म। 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 आप तो बड़े अच्छे सिंगर भी हैं, तो आखिर में कुछ सुना दीजिए जो भी आपका फेवरेट हो। अभी तक कई सारे गाने गाए हैं armaan ने। हाँ।
हम्म हम्म।
तो हमारा फेवरेट गाना था एक बदमाशी पे ही था गाना, तो गाना था, उसकी लाइन थी, अरे फील बदमाशी वाली लेवें थे साले, रे पी के न गाल मना देवें थे साले, अरे मार मार साला की लाल कर दी, मना तोड़ दिया सारा सामान ढाबे का, अरे एक सुनी दो सुनी फेर को ना सुनी, मना तार दिया चाम लेकर नाम बाबे का।
हम्म।
तो ये इसकी लाइन है।
वाह, वेरी गुड armaan, बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके।
Thank you ji.
और आप मुझे प्रॉमिस करिए इस पॉडकास्ट में कि एक बार फिर से आप आएंगे और पायल को भी लेकर आएंगे।
जी
बिल्कुल आएंगे साथ
बिल्कुल लेके आएंगे और
हम तीनों एक साथ एक बार फिर से पॉडकास्ट करेंगे और बहुत सारी बातें जो रह गई हैं, थोड़ा
में, हाँ। जी बिल्कुल।
हम्म,
सा वक्त भी हमें देखना होगा, तो बहुत सारी बातें जो रह गई हैं पायल के आने पे इस बार हम करने वाले हैं।
बिल्कुल करेंगे। और भाई जो कुछ मैंने बोला किसी के लिए भी बोला और सच ही बोला है, तो इसके लिए कोई गिल्टी नहीं है मुझे।
Thank you so much हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you ji.
और ये इस पॉडकास्ट का पहला एपिसोड है, अभी बहुत सारे हम करने वाले हैं, धूम मचाने वाले हैं। आपको मज़ा आया इस
बिल्कुल, बहुत
मतलब शुरुआत हमसे,
पॉडकास्ट में?
मज़ा आया।
और वो कहते हैं ना कि मुहूर्त हमसे हुआ है।
हाँ, शुरुआत आपसे।
हाँ, बहुत अच्छी बात है।
<laughs> इसीलिए आपको अच्छा लगा?
बहुत
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत he
Thank you so much,
अच्छा लगा।
कमाल का है। और
बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस पॉडकास्ट के पहले Episode में अपना वक्त देने के लिए armaan malik and kritika malik.
thank you.